सावन महीने के अंतिम सपताह अगस्त महीने में जिले में 87.9 मिलिमीटर बारिश हुई है बुधवार को 21 मिलिमीटर बारिश हुई गुरुवार की वर्शापात रिपोर्ट शुक्रवार को मिलेगी पिछले कई दिनों से लगातार हो रही बारिश से नदिया उफान लेने लगी है किसान खेतों की ओर दोड़ गए हैं गांभ में आलम यह है कि सुबह 5 बजे से शाम 6 बजे तक लोग खेतों में काम कर रही हैं किसान खेती बारी को छोड़ सभी काम भूल चुके हैं बारिश के बाद खेतों में पानी नजर आने लगा है लेकिन किसानों में वह उत्साह नजर नहीं आ रहा जो बारिश के शुरू होने पर होता है खेतों में लगे बिच्ड़े बूड़े हो गए हैं उन्हीं बिच्ड़ों को उखाड कर किसान खेतों में रोपनी कर रहे हैं सम्रिधा किसान दूसरे गाव से मजदूर लाकर काम करा रहे हैं मजदूरों को 10 से 12 किलोमेचर दूर से सम्रुधा किसान रोपनी करने के लिए लेकर आ रहे हैं, जिन्हीं मजदूरी के अलावा आने जाने का भाड़ा भी दिया जाता है. मजदूरों को प्रति दिन 250 से 300 रुपे मजदूरी किसान दे रहे हैं. बारिश के बावजूद खेतों में बहुत ज़्यादा किसान नजर नहीं आ रहे. अभी भी अधिकांश खेतों में पानी तो नजर आ रहा है, परंतु खेत खाली पड़े हैं. एक नमब खेतों के अलावा दो नमब खेतों में इतना पानी जमा नहीं हुआ है, जिससे रोपनी का काम किया जा सके. नदियों और ज़र्नों में भरा पानी. दूसरी तरफ लगातार हुई बारिश से नदी नाले भर गए हैं. नदियों में वह प्रवाह अब तक नहीं आया है, जो सामान्यता बरसात के दिनों में होता है. इसके बावजूद नदियों में पानी कम है, ऐसा भी नहीं कहा जा सकता. कारो, कोयल, कांची, चेंग जोर, बनाई, छाता, तजना और करकी आदी नदियों में काफी पानी भर गया है, जिससे ज़र्नों का स्वरू बदल गया है. बरसात के दिनों में ज़र्नों से गिरते नदियों के मतमेले पानी प्रकृती की सुन्दर्ता को चार चांद लगा रहे हैं. पेरवान घाग, रीमिक्स फॉल, पंच घाग होर रानी फॉल आदी ज़र्नों में काफी पानी है. नए लोगों के लिए अभी नदियां और ज़र्ने काफी जोखिम भरे हैं. ऐसे में पर्यटन्स थलों में जाने वाले सैलानियों को विशेश साबधानियां बरतने की जरूरत होगी. हालांकि अब तक हुई बारिश से डैम और तालाब नहीं भरे हैं. कुण का जलस्तर भी बहुत ज़्यादा नहीं बड़ा है.